यशस्वी जायसवाल आउट होते ही बहुत ज्यादा इमोशनल हो गए। दोस्तों, रोहित शर्मा का रिएक्शन भी देखने लायक था, क्योंकि यशस्वी जायसवाल जिस तरह से बल्लेबाजी कर रहे थे लग रहा था उनसे एक लंबी पारी की उम्मीद की जा सकती है, लेकिन तिहत्तर रन मारने के बाद बशीर की एक बॉल जो काफी नीचे रह गई और आउट हो गए। बहुत ज्यादा इमोशनल भी थे और ड्रेसिंग रूम में भी पहुंचकर भी खुश नहीं दिखे। वैसे जिस तरह की पारी जायसवाल ने खेली बहुत ही शानदार थी, जहां कोई भी बैट्समैन खड़ा नहीं हो पा रहा था वहां ये पारी, लेकिन आउट होकर गए। दोस्तों, क्या लगता सरफराज और ध्रुव जुरैल यहां से इंडियन टीम को आगे ले जा पाएंगे? कमेंट में जरूर बताएं।